नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AjaySahuOnlineClasses पर। दोस्तों आज की क्लास में हम छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण का चैप्टर दो जनसँख्या के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो पूरा वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। जनसँख्या टॉपिक जो है महत्वपूर्ण टॉपिक है। अगर आप ये वीडियो पूरा ध्यान से देखेंगे तो इससे संबंधित जितने भी क्वेश्चन हैं वो आपसे जरूर बनेंगे। अगर आप घर बैठे एडीओ एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो एडीओ का Complete Package हमारे मोबाइल एप्लीकेशन में अवेलेबल है। आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करके अधिक जानकारी ले सकते हैं। playstore पर Ajay Sahu online class application download कर लीजिए, वहाँ पर हमारे सारे पेड क्लासेज अवेलेबल है। दोस्तों इसी तरह अगर आपने हमारा जो यूट्यूब चैनल वो सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जो भी वीडियो हम डालते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले और बेल आइकन जरूर आप प्रेस कर लीजिएगा। इसके साथ साथ Telegram पे भी आप हमें ज्वाइन करें। Telegram में AjaySahuOnlineClasses सर्च करके वहाँ पे ज्वाइन करेंगे। इंस्टाग्राम अगर आप चलाते हैं तो इंस्टाग्राम में AjaySahuOnlineClasses सर्च करके हमारा पेज फॉलो कर लीजिएगा। इसी तरीके से फेसबुक में भी हमारा पेज है जहाँ पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं। सारे सोशल मीडिया जो भी आप चलाते हैं उस पर हमें फॉलो करिए ताकि आपको अपडेट्स और न्यू जो डेटा है उसका अपडेट वगैरह मिलते रहे। तो टॉपिक का नाम है जनसँख्या, चैप्टर दो है Economic Survey का, पॉपुलेशन टॉपिक है। सबसे पहले इसमें हम पढ़ेंगे लिंगानुपात। लिंगानुपात का मतलब होता है प्रति हजार पुरुषों पर किसी देश या फिर किसी भी राज्य में प्रति हजार पुरुषों पर जो महिलाओं की जो संख्या का अनुपात निकाला जाता है उसको कहा जाता है लिंगानुपात। मतलब एक हज़ार पुरुषों पर कितने महिलाओं का संख्या होता है उसको लिंगानुपात कहते हैं। तो यहाँ पर टेबल में आप देखेंगे एक तरफ भारत का डेटा मिलेगा आपको और एक तरफ मिलेगा छत्तीसगढ़ का डेटा। ये 2011 के लिए जो कैलकुलेट था वो है और 2021 के लिए जो अनुमानित निकाला गया है डेटा वो ये है। तो 2021 का डेटा अच्छे से ध्यान में रखेंगे। 2011 का डेटा हम बहुत टाइम से पढ़ रहे हैं ये इसलिए थोड़ा सा ओल्ड हो गया। 2021 के लिए जो अनुमानित है उसके पूछे जाने की आशंका ज़्यादा है। तो 2011 के लिए जो भारत में नौ सौ तिरालीस निकाला गया था वो 2021 के लिए 900 अनुमानित है। उसी तरह से अब अगर आप छत्तीसगढ़ का देखेंगे तो 2011 के लिए नौ सौ इक्यानवे था, वो अब 2021 के लिए 955 हो गया है। और अगर हम पूरे स्टेट का देखें तो न्यूनतम सबसे कम कहाँ पर है? हरियाणा में आठ सौ सत्तावन और सबसे ज़्यादा अब छत्तीसगढ़ में हो गया नौ सौ पचपन। ये आपका जो नए Economic Survey की रिपोर्ट के हिसाब से हम पढ़ रहे हैं तो 955 अच्छे से याद रखेंगे। और यहाँ पे आप देखेंगे तो छत्तीसगढ़ का जो लिंगानुपात है पूरे राज्य में सबसे ज़्यादा दिखता है। फिर अगला टॉपिक है जीवन प्रत्याशा। जीवन प्रत्याशा मतलब किसी भी देश या राज्य के लिए एक व्यक्ति के औसत जीवन काल का अनुमान है, अनुमान है। मतलब एक व्यक्ति कितने साल तक जीवित रहता है किसी एक राज्य या फिर एक देश में, उसका औसतन अनुपात होता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो छत्तीसगढ़ राज्य के लिए पुरुष के लिए जो जीवन प्रत्याशा वो निकाला गया 69.40 और महिला के लिए निकाला गया 72.70। Economic Survey के मुख्य बिंदु में ये डेटा है और इसी Economic Survey के जो डिटेलिंग जैसे पुरुष के लिए और महिला के लिए बताया गया है, यहाँ पे थोड़ा सा डेटा में चेंजेस है, तो ये चीज़ आप दोनों डेटा याद रख लेंगे, जो भी आएगा आप देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए छत्तीसगढ़ का बताया गया है sixty seven point one जीरो क्रम है चौथा जीवन प्रत्याशा पुरुष का, ठीक है। सबसे जो कम है मध्य प्रदेश में है पुरुष का जो जीवन प्रत्याशा, और सबसे ज़्यादा है केरल में पुरुष का जीवन प्रत्याशा 73.50। इसी तरीके से जीवन प्रत्याशा महिला की हम देखें तो यहाँ पे छत्तीसगढ़ का बताया गया 70.80, चौथा क्रम है, और न्यूनतम है आपका उत्तर प्रदेश में और सर्वाधिक है आपका केरल में। अगला टॉपिक है अशोधित जन्म दर। जन्म दर क्या होता है? किसी क्षेत्र विशेष में प्रति 1000 जनसंख्या पर एक वर्ष में जीवित जो जन्म होते हैं और जीवित जन्म के पंजीकृत जब कराते हैं तो जीवित एवं पंजीकृत जन्मों की जो संख्या होता है उसको अशोधित जन्म दर कहते हैं। अशोधित का मतलब होता है कि ये एकदम शुद्ध नहीं होता है ना, थोड़ा कैलकुलेशन में ऊपर नीचे होता है, इसलिए अशोधित लगाया जाता है। तो जन्म दर क्या होता है? प्रति 1000 जनसंख्या पर जो जीवित जन्मों का जो संख्या होता है, पंजीकृत जीवित जन्मों की संख्या, उसको जन्म दर कहते हैं। अशोधित मतलब वो एकदम करेक्ट नहीं होता, इसलिए वहाँ पे अशोधित लगा दिया जाता है। बाकी जन्म दर ही आपको ध्यान में रखना है। तो छत्तीसगढ़ का जो जन्म दर दो हज़ार दस ग्यारह के लिए कैलकुलेट किया गया था बाईस दशमलव पाँच, वो इक्कीस पच्चीस के लिए, दो हज़ार इक्कीस पच्चीस के लिए कितना अनुमानित है? सत्रह दशमलव आठ। तो ये जन्म दर जो नया आंकड़ा है सत्रह दशमलव आठ छत्तीसगढ़ के लिए, ये याद रखेंगे आप। और भारत के लिए जब दो हज़ार दस ग्यारह में हुआ था तब कैलकुलेट किया गया था बीस दशमलव एक, अब दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए कितना अनुमानित है? सोलह दशमलव जीरो। ये आंकड़ा आप याद रखेंगे। फिर अगला है अशोधित मृत्यु दर। मृत्यु दर में जैसे जन्म दर कैलकुलेट किया जाता है उसी तरीके से प्रति एक हज़ार लोगों के प्रति वर्ष की जो मृत्यु की दर होती है उस तरीके से मृत्यु दर निकाला जाता है। तो छत्तीसगढ़ में 2010-11 के लिए 8.1 कैलकुलेट किया गया था और 21-25 के लिए अनुमानित है आपका 7.3, और भारत के लिए जो 7.2 था वो 21-25 के लिए अनुमानित है 7.0। तो छत्तीसगढ़ का जो डेटा है कम से कम वो आप अच्छे से याद रखेंगे। इकोनॉमिक सर्वे के क्वेश्चन जब आएंगे तो छत्तीसगढ़ से ज़्यादा क्वेश्चन जो है डीपली पूछे जाते हैं। फिर अगला है साक्षरता दर। आप सबको पता है साक्षरता दर क्या होता है। किसी देश अथवा राज्य की जो कुल जनसँख्या होती है उसमें कितने लोग पढ़े लिखे हैं उसके अनुपात को साक्षरता दर कहते हैं, ठीक है। कुल जनसँख्या और साक्षर लोग के अनुपात को साक्षरता दर कहते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे वर्ष है और यहाँ पे साक्षरता दर है। तो 2011 के लिए छत्तीसगढ़ में जो साक्षरता दर था सत्तर दशमलव दो आठ, वो अब 2023 के लिए कितना अनुमानित है? चौहत्तर दशमलव पाँच तीन, ठीक है। सात के बाद चार पाँच तीन है ना, या तो तीन चार पाँच ऐसे भी याद रख लेना, लेकिन चौहत्तर दशमलव पाँच तीन अच्छे से याद रख लेना, चौहत्तर दशमलव पाँच तीन ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है जनसँख्या घनत्व। जनसँख्या घनत्व किसी भौगोलिक क्षेत्र में रहने वाले लोगों की संख्या होता है। जैसे ये एक वर्ग किलोमीटर, एक एक, ठीक है, ये एक वर्ग किलोमीटर में किसी भी देश हो गया या फिर किसी भी राज्य में कितने लोग रहते हैं, उसका कैलकुलेशन होता है जनसंख्या घनत्व। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो 2011 में जनसंख्या घनत्व छत्तीसगढ़ के लिए अनुमानित था एक सौ नवासी प्रति वर्ग किलोमीटर, है ना, एक सौ नवासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, जो 2023 के लिए अनुमानित है 223 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। तो यहाँ पे छत्तीसगढ़ राज्य की जो 2023 के अनुमानित जनसंख्या वो है 223, 223, कितना, 223। फिर अगला है छत्तीसगढ़ का जनसंख्या प्रतिशत भारत के जनसंख्या के अनुपात पर, मतलब भारत में जो कुल जनसंख्या है उसमें से छत्तीसगढ़ में कितने लोग रहते हैं, छत्तीसगढ़ की जो जनसंख्या है वो भारत की जनसंख्या का कितना प्रतिशत है, उसके हिसाब से अगर हम देखें तो 2011 के हिसाब से 2.11% था। अब ये बढ़ते बढ़ते यहाँ पर आप देखेंगे 2025 के लिए 2.18 कैलकुलेट किया गया है, 2022-23 के लिए आप देखेंगे 2.17% है ना। तो ये कुछ जो डेटा है, लेटेस्ट डेटा, वो आपको ध्यान में रखना है। उसी तरीके से छत्तीसगढ़ का शहरी जनसंख्या प्रतिशत आपको याद रखना है भारत के शहरी जनसंख्या के अनुपात पर। तो वर्ष 2011 के लिए अनु जो कैलकुलेट किया गया था वो था 1.57% और 2022-23 में अगर आप देखेंगे तो 2022 के लिए 1.67, 23 के लिए 1.68% कैलकुलेट किया गया और 25 के लिए 1.70। छत्तीसगढ़ का ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत भारत की ग्रामीण जनसंख्या के अनुपात पर देखेंगे तो 2011 के लिए कैलकुलेट किया गया था 2.35%, 2022 के लिए 2.43%, 2023 के लिए 2.44% और 25 के लिए 2.45% कैलकुलेट किया गया है। फिर अगला है प्रजनन दर। प्रजनन दर क्या होता है? प्रजनन दर का मतलब है जो बच्चा पैदा कर सकने वाली आयु वाली प्रति हज़ार स्त्रियां होती हैं उनके पीछे जीवित जन्मों की संख्या, मतलब प्रजनन दर क्या होते हैं। देखिए बच्चा पैदा कर सकने वाली उम्र कितने हो, कितना होता है, 15 से उनचास वर्ष के आसपास को माना जाता है। तो 15 से उनचास वर्ष की जितनी भी स्त्रियां होती हैं उनमें से हज़ार स्त्रियों के अनुपात पे निकाला जाता है कि कितने जो स्त्रियां हैं वो जीवित बच्चों को जन्म देती हैं, वो होता है प्रजनन दर। तो भारत के लिए प्रजनन दर है 2.50, छत्तीसगढ़ के लिए 2.80। ये आपको ध्यान में रखना। और सबसे कम अगर पूरे स्टेट के हिसाब से देखेंगे तो तमिलनाडु में 1.70 है और सर्वाधिक सबसे ज़्यादा है बिहार में। बिहार में सबसे ज़्यादा बच्चे पैदा किए जाते हैं, इस हिसाब से आप याद रख सकते हैं 3.70। तो ये जो प्रजनन दर था वो 9-11 के लिए अनुमानित था और ये जो प्रजनन दर है वो 21-25 के लिए अनुमानित है ना, है ना। ये 9-11 का रिपोर्ट था, अनुमानित नहीं था, कैलकुलेटेड था, है ना। 9-11 का जो है रिपोर्ट है और ये 21-25 के लिए जो अनुमानित है प्रजनन दर वो आप याद रखेंगे भारत के लिए 1.94, छत्तीसगढ़ के लिए 2.05 और सबसे न्यूनतम पश्चिम बंगाल का बताया गया है 1.51 और सबसे ज़्यादा बिहार ये 2.9 टू। छत्तीसगढ़ का स्पेशली याद रखेंगे दो दशमलव जीरो पाँच। फिर अगला है प्रवास दर। प्रवास दर में देखेंगे छत्तीसगढ़ में है जीरो पॉइंट जीरो नाइन, सबसे कम बिहार में और सबसे ज़्यादा दिल्ली में। बिहार में minus zero point three zero है यहाँ पे आप देखेंगे, और दिल्ली में सबसे ज़्यादा है वन पॉइंट जीरो सेवन। प्रवास दर का ये मतलब होता है कि जैसे कि हमारे राज्य में बाहर से कितने लोग आते हैं और यहाँ से कितने लोग बाहर जाते हैं, उसका अंतर। जैसे अगर आप देखेंगे तो बिहार में माइनस में क्यों है कि बिहार से यहाँ के जो लोग हैं वो ज़्यादा बाहर जाते हैं और बिहार में लोग कम आते हैं, है ना। तो बिहार के लोग ज़्यादा प्रवास करते हैं और सबसे ज़्यादा कहाँ पे प्रवास करते हैं, सबसे ज़्यादा दिल्ली पर प्रवास करते हैं। मतलब सबसे ज़्यादा लोग जो रोज़गार के लिए हो कि किसी भी काम के लिए हो, दिल्ली में सबसे ज़्यादा जाते हैं और बिहार में सबसे कम। तो ये पुरुष का है प्रवास दर और ये जो डेटा है वो महिला का प्रवास दर है। छत्तीसगढ़ में जीरो पॉइंट जीरो नाइन है, पुरुष और महिला दोनों का डेटा सेम ही है। और सबसे कम और सबसे ज़्यादा भी बिहार और दिल्ली है, चाहे पुरुष हो या महिला हो। तो वो प्रवास दर था दो हज़ार आपका ग्यारह, दस ग्यारह के लिए, इसको करेक्ट कर लेना, एक नहीं है दस ग्यारह है, है ना, दस ग्यारह के लिए। अब ये जो प्रवास दर है वो है इक्कीस पच्चीस के लिए। तो इक्कीस पच्चीस के लिए छत्तीसगढ़ का जो तो सेम है जीरो पॉइंट जीरो नाइन, और यहाँ पे पुरुष के लिए और महिला का तो यहाँ पे थोड़ा सा चेंज है जीरो पॉइंट वन फोर परसेंट। तो छत्तीसगढ़ का ही ध्यान में रखना, बाकी का उतना याद रखने की ज़रूरत नहीं है। फिर अगला है शिशु मृत्यु दर। प्रति हजार जीवित जन्मों पर होने वाली जो शिशुओं की मृत्यु होती है उसका अनुपात होता है शिशु मृत्यु दर। तो दो हज़ार ग्यारह पंद्रह के लिए जो छत्तीसगढ़ राज्य में सैंतालीस था वो अब इक्कीस पच्चीस के लिए घटकर तीस हो गया है। तो छत्तीसगढ़ का जो शिशु मृत्यु दर है वो याद रखेंगे तीस, और भारत का जो दो हज़ार ग्यारह पंद्रह के लिए बयालीस दशमलव नौ था वो अब इक्कीस पच्चीस के लिए अनुमानित है पैंतीस दशमलव तीन। फिर अगला है निर्भरता दर। निर्भरता दर में जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है एज के हिसाब से जीरो से चौदह साल के जैसे जो बच्चे हैं वो अपने आय के लिए या फिर जीवन के लिए जो निर्भर होते हैं उसके हिसाब से निकाला गया है। यहाँ पे साठ प्लस साठ से ज़्यादा वर्ष के जो वरिष्ठ होते हैं वो अपने जो जीवन जीने के लिए या फिर इनकम के लिए निर्भर होते हैं उस हिसाब से निकाला जाता है। हालांकि ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आप देख सकते हैं। तो दो हज़ार ग्यारह के लिए जीरो से चौदह वर्ष का निकाला गया था। जो आपका ब्लू में दिख रहा है वो इंडिया के लिए है और जो आपका थोड़ा सा रेड टाइप का दिख रहा है वो छत्तीसगढ़ के लिए। तो छत्तीसगढ़ में फाइव थ्री टू निकाला गया था जीरो से चौदह वर्ष के लिए, और साठ वर्ष से प्लस अगर आप देखेंगे तो दो हज़ार ग्यारह के लिए एक सौ छब्बीस निकाला गया था, और यही चीज़ दो हज़ार छब्बीस के लिए कैलकुलेट किया गया एक सौ संतावन, और यहाँ पे जीरो से चौदह के लिए चार सौ नौ कैलकुलेट किया गया। हालांकि ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, इसको थोड़ा सा स्किप करके आगे बढ़ते हैं। अब अगला टॉपिक है जिलेवार जनसंख्या।
ठीक है, तो ये जो डेटा है वो 2011 के लिए है और ये जो डेटा है वो 2023 के लिए निकाला गया है। तो जिलेवार जनसंख्या में न्यूनतम जो है नारायणपुर में लोग निवास करते थे। कौन से ज़िले में? 2011 में सबसे कम लोग रहते थे नारायणपुर में, मात्र एक दशमलव तीन नौ लाख सबसे कम नारायणपुर में। एग्जैक्ट डेटा यहाँ पे एक लाख उनचालीस हज़ार आठ सौ बीस है, चाहे तो आप टेबल से एग्जैक्ट डेटा याद रख सकते हैं, लेकिन 1.39 इतना भी याद रखेंगे तो भी काफ़ी है। ठीक है, अधिकतम 2011 में कहाँ पे था? रायपुर में इक्कीस दशमलव छः जीरो लाख, यहाँ पे आपको एग्जैक्ट डेटा मिल जाएगा। अब 2023 की बात करें तो जिलेवार जनसंख्या तो सबसे ज़्यादा जो है रायपुर पे ही है, छब्बीस दशमलव नौ नौ लाख, यहाँ पे आप देखेंगे, है ना। और सबसे कम नारायणपुर में ही है आपका एक दशमलव पाँच नौ लाख। फिर अगला टॉपिक है जिलेवार एससी जनसंख्या, शेड्यूल कास्ट जो जनसंख्या है, अनुसूचित जाति जनसंख्या जिलेवार, उसको हम देखेंगे तो सबसे कम अनुसूचित जनजाति जो है जनसंख्या के हिसाब से अभी देख रहे हैं ना, सबसे कम जनसंख्या दो हज़ार सात सौ छिहत्तर मात्र सुकमा में, और सबसे ज़्यादा रायपुर में तीन दशमलव पाँच आठ लाख, तीन दशमलव पाँच आठ लाख जनसंख्या सबसे ज़्यादा अनुसूचित जाति जनसंख्या रायपुर में निवास करती है। जिलेवार एससी जनसंख्या प्रतिशत है ये, ये क्या था? जनसंख्या था। अब जनसंख्या प्रतिशत मतलब ओवरऑल जितने लोग रहते हैं उस जगह में, उसमें से कितने लोग अनुसूचित जाति श्रेणी के हैं, उस हिसाब से निकाला जाता है। तो सुकमा में आपका न्यूनतम है मात्र एक दशमलव एक एक परसेंट, जितने जैसे सौ लोग में एक लोग ही जो है सुकमा में अनुसूचित जाति का है, इस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं। ठीक है, तो सुकमा में न्यूनतम one point one one percent और अधिकतम है सारंगढ़ बिलाईगढ़ में अट्ठाईस दशमलव छः दो प्रतिशत, मतलब सौ में से अट्ठाईस आदमी सारंगढ़ बिलाईगढ़ में अनुसूचित जाति का है। फिर उसी तरीके से जिलेवार एसटी जनसंख्या, एसटी मतलब शेड्यूल ट्राइब, अनुसूचित जनजाति जनसंख्या। पहले हमने अनुसूचित जाति जनसंख्या के बारे में पढ़ा। अनुसूचित जनजाति में सबसे आ, कम जनसंख्या अगर हम बात करें तो न्यूनतम जनसंख्या बेमेतरा में अड़तालीस हज़ार अट्ठारह और अधिकतम है बस्तर। बस्तर में सबसे ज़्यादा अनुसूचित जनजाति के जो लोग हैं जनसंख्या वाइज वो निवास करते हैं पाँच लाख निन्यानवे हज़ार तीन सौ तीन। अब इसमें भी हम देखेंगे जनसंख्या प्रतिशत ओवरऑल जितने लोग निवास करते हैं उसमें से कितने लोग अनुसूचित जनजाति कैटेगरी के हैं, तो न्यूनतम है आपका रायपुर में। न्यूनतम में रायपुर आपको ध्यान रखना है, जैसे रायपुर में सौ लोग हैं तो उसमें से सिर्फ चार लोग अनुसूचित जाति श्रेणी के होंगे, इस तरीके से आप समझ सकते हैं। अधिकतम सुकमा, सुकमा में देखेंगे अगर सौ में से कोई जनसंख्या कैलकुलेट करेंगे तो सौ लोग में से बयासी लोग अनुसूचित जाति जनजाति श्रेणी के आपको मिलेंगे, एसटी श्रेणी के आपको मिलेंगे, तो अधिकतम है आपका सुकमा। समझ जाइए इसको, इंपॉर्टेंट है ये, है ना। जिलेवार एसटी जनसंख्या प्रतिशत में सबसे कम रायपुर में और सबसे ज़्यादा है सुकमा में।
फिर अगला है जिलेवार साक्षरता दर, सबसे ज़्यादा साक्षर लोग कहाँ रहते हैं और सबसे कम कहाँ, ठीक है। सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा, जैसे आप देखेंगे 2011 की रिपोर्ट के हिसाब से तो अधिकतम दुर्ग शहर में, दुर्ग शहर का है साक्षरता दर बयासी दशमलव पाँच छः और न्यूनतम सुकमा चौंतीस दशमलव आठ एक परसेंट। उसी तरीके से 2023 का जो रिपोर्ट है उसमें सेम है सुकमा और दुर्ग, लेकिन परसेंटेज बदला है, इसमें थोड़ा साक्षरता दर और बढ़ा है। सुकमा का चौवालीस दशमलव तीन पाँच परसेंट और दुर्ग का जो बयासी था वो छियासी हो गया, छियासी दशमलव दो एक प्रतिशत। अब है जिलेवार जनसंख्या घनत्व, मतलब प्रति वर्ग किलोमीटर के हिसाब से कितने लोग निवास करते हैं, उस हिसाब से जनसँख्या घनत्व निकाला जाता है। तो सबसे कम बीजापुर में एक वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में अगर आप देखें तो केवल तीस लोग निवास करते हैं। सबसे ज़्यादा जो है दुर्ग में सात सौ उनचास था, ये रिपोर्ट था 2011 का, लेकिन 2023 में ये थोड़ा सा चेंज हुआ है। न्यूनतम तो बीजापुर ही है बत्तीस और अधिकतम चला गया रायपुर पे नौ सौ बत्तीस, ठीक है। तो बत्तीस में नौ सामने लगा देना, बत्तीस सामने नौ लगा दोगे हो जाएगा नौ सौ बत्तीस। तो बीजापुर में सबसे कम बत्तीस और अधिकतम रायपुर में नौ सौ बत्तीस सबसे ज़्यादा जिलेवार जनसंख्या घनत्व। तो आज के टॉपिक में जितना भी हमने पढ़ा उसके जो मुख्य बिंदु हैं, हालांकि इकोनॉमिक सर्वे का पीडीएफ अगर आप पढ़ते हैं तो मुख्य बिंदु सबसे पहले रहता है, वो चीज़ मैं आपको सबसे आखिरी में पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि जो चीज़ भी हमने पढ़ा वही चीज़ है यहाँ पे आपका रिवीजन हो जाएगा। जैसे वर्ष 2011 के लिए वास्तविक एवं 2021 के लिए अनुमानित लिंगानुपात भारत के लिए क्रमशः नौ सौ तिरालीस है और दो हज़ार ग्यारह के लिए और दो हज़ार इक्कीस के लिए नौ सौ है। इसी प्रकार छत्तीसगढ़ राज्य के लिए आपका दो हज़ार ग्यारह के लिए लिंगानुपात नौ सौ इक्यानवे था, जो कि आपका दो हज़ार इक्कीस के लिए बढ़कर नौ सौ पचपन हुआ है। तो इस तरीके से अगर आप पढ़ेंगे तो याद भी नहीं होता, समझ भी नहीं आता, इसलिए मैंने टेबल फॉर्म में कन्वर्ट करके सब कुछ पढ़ाया है। जो चीज़ भी मैंने पढ़ाया वो एक लाइन में यहाँ पे लिखा हुआ है, चीज़ें सेम है, है ना, तो इसको आप ध्यान में रख सकते हैं। तो आज की क्लास में इतना ही पढ़ेंगे हम। इससे संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न बनेंगे उसका जो प्रैक्टिस है वो अगले क्लास में मैं कराऊंगा। तो जनसंख्या से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो होगा वो हम अगले क्लास में देखेंगे। आज के लिए बस इतना ही पढ़ेंगे। अगर आपने यूट्यूब चैनल को हमारा सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।